Hello to all the lovely souls watching this video. मैं हूं स्वाति और आप देख रहे हैं Mamma Mia Vlogs. आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले यार थोड़ी सी बात कर लेते हैं इस जो क्रिटिकल सिचुएशन आजकल चल रही है उसके ऊपर। जितना पॉसिबल हो सके यार अपने घर पर रहो, बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी हो तो ही आप घर से बाहर निकलें, क्योंकि जब प्रॉब्लम कॉन्टेजियस होती है तो we need to be more cautious for that. So friends be strong, अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें। So let's start the video. सबसे पहले मैं बता दूं कि आज की जो वीडियो है ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है जिसकी रिक्वेस्ट की है मेरे एक बहुत ही अच्छी सब्सक्राइबर अलका डागर जी ने। तो आज की ये वीडियो हमारी बेबी गर्ल स्पेशल वीडियो है कि कैसे हम अपने स्क्रैच मटेरियल से या फिर कोई uh, बचे हुए साड़ी पीसेस से या फिर कोई अगर ऐसा एक्स्ट्रा मटेरियल हमारे पास नया पड़ा है तो उनसे हम क्या-क्या क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहले तो thank you so much यार for giving me the idea to make this video, because uh, कहीं ना कहीं मैं बहुत रिलेट करती हूँ इस वीडियो। जैसा कि आप में से बहुत लोग जानते हैं कि मेरी अपनी जो डॉटर है she is quite grown up now, लेकिन उसके अलावा मेरे पास मेरी फैमिली में मेरे पास uh, दो बहुत प्यारी एंजल्स uh, मेरी बच्चियां हैं, मेरी भतीजियां, जो जब से हमारी लाइफ में आई हैं मैंने अपनी मम्मा को उनके लिए इसी तरीके की फ्रॉक्स और ड्रेसेस बनाते हुए देखा है। टिल डेट आज तक वो, मैं उन्हें जब देखती हूँ she is always busy making one of the other dress for my nieces and really इतनी प्यारी वो ड्रेसेस होती हैं। और सबसे ज़्यादा क्या होता है कि जब हम इस तरह की ड्रेसेस क्रिएट करते हैं ना तो उसमें जो प्यार होता है हमारा, जो अफेक्शन, एक कनेक्शन, एक अफेक्शन और ये जो बॉन्ड होता है, बॉन्ड का कोई कंपैरिजन नहीं होता। अभी मेरे से जो अलका जी ने रिक्वेस्ट की थी वो एक साल की जो बच्चियां हैं उनके लिए की थी, लेकिन मैंने इस टॉपिक को रखा है जो हमारा एक साल से लेके दस साल तक की जितनी भी बेबी गर्ल्स हैं हमारी, उनके लिए हम इन सब पैटर्न्स को रेडी कर सकते हैं। सबसे पहले मैं स्टार्ट करती हूँ बेसिक फ्रॉक्स से। यार फ्रॉक्स बनाने के लिए बिल्कुल किसी ज़्यादा मटेरियल की ज़रूरत नहीं होती और ना ही ज़्यादा टाइम लगता है। और अगर आपको थोड़ी सी भी स्टिचिंग आती है तो एक बेसिक फ्रॉक के अंदर ही आप दुनिया भर के वेरिएशंस कर सकते हैं। ये जो अभी आपको स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रही है दैट्स अ बेसिक फ्रॉक। इसके लिए आपको एक प्रॉपर पीस चाहिए होता है ऑल ओवर सेम फ्रॉक बनाने के लिए और बहुत इजीली क्रिएट हो जाता है। इसमें अपर पार्ट जो है, जो स्मॉल योक पार्ट होता है वो और नीचे का पार्ट दोनों एक जैसे हैं। इसके अंदर आप एक फ्रिल ऐड कर सकते हैं।
और फ्रिल ऐड करते ही आपका फ्रॉक का स्टाइल हो जाता है दूसरा। इस तरीके से ये एक फ्रिल ऐड हो जाएगी आपकी। इस फ्रिल को अगर आपके पास सेम मटेरियल है, आपको सेम ओवरऑल सेम फ्रॉक रखनी है तो आप सेम मटेरियल से फ्रिल लगाएंगे। अदरवाइज़ अगर आपके पास पीसेस हैं जो बचे हुए आपके सूट्स के या कोई भी पीसेस आपके पास पड़े हैं, उनको आपस में जोड़कर आप इस तरीके से एक फ्रिल नीचे जो लेयर बना सकते हैं, फ्रिल्ड लेयर आप अटैच कर सकते हैं उस बेसिक फ्रॉक के अंदर। अभी आपको स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे हैं ये कुछ मेरी मम्मा के बनाए हुए जो फ्रॉक्स हैं, जो उन्होंने बेसिक पैटर्न्स, जो बेसिक फ्रॉक्स हैं उसके अंदर ही वेरिएशंस किए हैं। आप इसके अंदर देख सकते हैं कि उन्होंने अलग-अलग पीसेस को जोड़कर कहीं पर उसको नीचे लेयरिंग में यूज़ किया हुआ है, कहीं पर उन्होंने पफ स्लीव्स देकर किनारी वगैरह लगा रखी है। सिंपल सी फ्रॉक के अंदर ही वेरिएशंस किए हैं उन्होंने। जितनी भी ये फ्रॉक्स क्रिएट किए हैं, ये जो रिमेनिंग जो लेफ्ट आउट मटेरियल होता है उससे क्रिएट की गई हैं। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से उन्होंने ऑर्गेनाइज करके उसी लेफ्ट आउट कपड़े को और एक पैटर्न क्रिएट करने की कोशिश की है। अलग-अलग तरीके की ये तीन चार अलग-अलग स्टाइल्स बनाने की कोशिश की गई है। ये आपके सामने एक लाइव एग्जाम्पल्स हैं कि हम इस तरीके से कर सकते नाउ उसी बेसिक फ्रॉक के अंदर क्रिएट कर सकते हैं दो पार्ट्स में। लाइक इस इमेज के अंदर जिस तरीके से ऊपर का पार्ट ब्लैक ले रखा है, अगर आपने ऊपर का योक ब्लैक बनाया, like the one I am wearing right now, तो इस तरीके से अगर आपने ऊपर का योक पार्ट अपना ब्लैक बनाया है तो आप नीचे किसी भी तरीके का प्रिंट अगर लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगा। आप इसी के नीचे फ्रिल ऐड कर सकते हैं किसी और मटेरियल की। और जिस चीज़ का आपको ध्यान रखना है वो है कलर कॉम्बिनेशन। वो कोऑर्डिनेशन होना चाहिए कलर्स का फ्रॉक के अंदर। जितने कोऑर्डिनेटेड आपके कलर्स होंगे उतना ही सुंदर उस फ्रॉक का लुक आएगा। तो इस चीज़ का आपको रखना है ध्यान। इसी तरीके से जो अभी आपने पैटर्न देखा उस पर बेस्ड हमने जो स्टाइल्स अपने घर में ट्राई किए हैं या बनाए हैं वो अभी आपको स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे हैं। इस तरीके के पैटर्न्स में हम लोगों ने सेम जो हमारे पास लेफ्ट आउट मटेरियल था उसी से ही फ्रॉक्स क्रिएट की हैं। और नेक्स्ट इस वक्त जो स्क्रीन पर आपको दिख रही है frock, I am just loving it. जितना वेस्ट हमारे पास कपड़े पड़े हैं ना उनसे क्रिएट किया जा सकता है ये लुक। इसके अंदर तो डेनिम्स भी यूज़, इस तरीके का अगर आप कुछ भी प्रिपेयर करते हैं ना तो वो सिर्फ घर में पहनने वाली चीज़ नहीं होती है, आप बच्चे को पहना के कहीं पर भी ले जा सकते हैं और ढेर सारे कॉम्प्लीमेंट्स आपके वेट में बैठे नज़र आ सकते हैं आपको। फ्रॉक्स जो हैं सबसे ईजी चीज़ है और जब हम स्टिचिंग भी सीखते हैं तो यही बेसिक चीज़ों से हमें स्टार्ट करवाया जाता है। आप दो चार बनाएंगे तो ऑटोमेटिकली अगर आपका हाथ साफ नहीं भी होगा मेरी तरह तो भी हो जाएगा। स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है ये फ्रिल्ड फ्रॉक का पैटर्न, it's very easy. आप या तो सिंगल कलर लुक दे सकते हैं उसे, या फिर आप अलग अलग कलर की फ्रिल्स बना सकते हैं या फिर सिर्फ दो कलर्स को यूज़ कर सकते हैं। It totally depends on you and the availability of material you have. So guys, now I will talk about the pillow case dresses. Pillow case dresses are the most versatile dress ever. Like like, uh, जैसे आपको नाम से पता चल रहा होगा pillow case, it's like a pillow. जिस तरीके से हमारे एक पिलो होता है, पिलो जिस बूस्टर्स uh, की बात करें तो उसके अंदर एक ड्रॉ स्ट्रिंग होती है, आप उसको पुल करते हैं। उसी तरीके से हमारी जो ये पिलो केस ड्रेसेस है उसके अंदर भी आप एक स्ट्रिंग ऐड कर सकते हैं, चाहे तो उसके स्ट्रैप्स बना सकते हैं, स्ट्रैप्स क्रिएट कर सकते हैं, या फिर इस तरीके से ये जो दो तीन पैटर्न्स मैंने आपके साथ शेयर कर रही हूँ स्क्रीन पर, इस तरीके से आप ये पिलो केस ड्रेस बना सकते हैं। ये जो इस तरीके की ड्रेसेस होती हैं ये आप बारह महीने पहन सकते हैं। लाइक समर्स में आप इसे एज it is use कर सकते हैं और विंटर्स में आप इसके नीचे एक वार्म लेयर दे सकते हैं, कोई भी इनर पहन सकते हैं। तो लाइक और और सबसे बड़ी बात ये जो इस तरीके के ड्रेसेस है ना, it's like ये कोई भी किसी भी उम्र के लोग इस इस स्टाइल को क्रिएट करवा के पहन सकते हैं। और अगर आप एक बिगिनर हैं तो एक बहुत बढ़िया आइडिया है, आप इससे अपनी शुरुआत कर सकते हैं। अब इसी इसी पिलो केस ड्रेस को आप चाहें तो स्ट्रेट रख सकते हैं, आप चाहें तो इसे एक ए लाइन दे सकते हैं। It's completely up to you कि आप किस तरीके से इसे क्रिएट करना चाहते हैं। ये मैंने अपनी तरफ से कोशिश की है कि वो ईजी पैटर्न्स मैं आपके लिए पिक करूं जो आप सच में खुद बना सकते हैं आराम से अपने घर में। Next I will talk about the princess style dresses, Cinderella type dresses. यार ये बहुत बहुत ज़्यादा प्यारी लगती हैं, कैजुअल फॉर्मल किसी भी तरह से आप इन्हें पहन सकते हैं, बनवा सकते हैं, बना सकते हैं। तो इस तरीके से जैसे आपको स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है, आप इस तरीके से कॉटन मटेरियल पर या कॉटन बेस्ड मटेरियल पर आप इस तरीके की फ्रॉक ट्राई कर सकते हैं। ये भी सेम आप पूरा साल पहन सकते हैं और अगर बच्चा हो जाता है बड़ा और ये हो जाती है छोटी, तो भी एज अ ट्यूनिक आप इसे लेगिंग के साथ पेयर कर सकते हैं। सो, अभी इस इमेज में आप देखेंगे कि कैसे बेसिक सी सिर्फ कलर, आप आप इसके अगर कलर कॉम्बिनेशंस को देखेंगे ना तो वही इतने अपीलिंग है। सो, सबसे पहले तो ऊपर योक का पार्ट है, सेकंड आपका ये जो नीचे का पार्ट हो गया वो हो गया, और नीचे एक लेयर दे दी है उन्होंने। ये किया है इस फ्रॉक के अंदर। जो इसके अंदर बैक साइड अगर हम देखते हैं तो एक बो क्रिएट कर दी गई है, which is making its look very different from rest of the frocks. बच्चों के ऊपर ऐसे फ्लोरल प्रिंट्स बहुत अच्छे लगते हैं, तो इस तरीके के अगर आपके पास प्रिंटेड साड़ीज़ के पीस पड़े हुए हैं, आप चाहें तो इस तरीके से पार्टी वेयर ड्रेसेस आप खुद अपने बच्चों के लिए क्रिएट कर सकते हैं। सो गाइज, अभी स्क्रीन पर आपको डिस्प्ले जो हो रही है पिक्चर, ये मेरी नीस की है और इसे जो ये ड्रेस पहनी हुई है ये मेरी मदर ने क्रिएट की है। थोड़ा सा एलिमेंट ऐड करने की कोशिश की है जो बो उन्होंने फ्रंट में लगाई है, प्लस साथ में उसको एक पोटली बैग दिया है।
इस ड्रेस के साथ कैरी करने के लिए। तो आप देख रहे हैं कितना प्यारा इसका लुक आ रहा है और कितनी प्यारी लग रही है ये। एंड रिसेंट uh, उनका जो सबसे नया उन्होंने किया है वो ये कि आप लोग देखें कि किस तरीके से एक साड़ी के अंदर ही मेरी भाभी और मेरी दोनों भतीजी के लिए ये ड्रेसेस, तीनों ड्रेसेस एक ही साड़ी से क्रिएट की गई हैं। These are short length frock. तो अगर आप चाहें तो इस तरीके के मदर एंड डॉटर डुओ के बारे में भी सोच सकते हैं। गाइस, आज जितने ये ड्रेसेस के स्टाइल्स ये मैंने आपके साथ शेयर किए हुए हैं, इन ड्रेसेस के साथ साथ आप जो बचा हुआ कपड़ा अगर इनमें से भी बच जाए तो उससे हेड बैंड्स क्रिएट कर सकते हैं, रबर बैंड्स क्रिएट कर सकते हैं, बहुत इजीली क्रिएट हो जाते हैं। So guys, the possibility of making these stylish outfits for our baby girl is endless. I hope आपके लिए आज की ये वीडियो यूज़फुल रही होगी। आपको इन सब आइडियाज़ में से कोई एक आइडिया तो स्ट्राइक किया होगा, और अगर स्ट्राइक किया हो तो लाइक के बटन को स्ट्राइक करना मत भूलिएगा। And don't forget to comment. यार, इतनी नेगेटिविटी के अंदर आपके जो कमेंट काम करते हैं ना मेरे लिए, इत, इतने इतने इफेक्टिव है, वो मुझे इतनी पॉजिटिविटी देते हैं। And that's the thing, I love to read your comments, so please don't forget to comment. और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल की बाकी वीडियोस को, रिपर्पस वीडियोस हम अपलोड करते रहते हैं, तो उन वीडियोस को प्लीज़ चेकआउट कीजिएगा। And if you like our content, don't forget to subscribe to our channel and to press the bell icon to get our latest updates. So guys, now it's time to say bye. Take care of yourself and what else I can say. इतने क्रूशियल टाइम में और कुछ और मैं कह नहीं सकती। प्लीज़ अपना ध्यान रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा खुश रहिए, एंजॉय कीजिए लाइफ को, हर मोमेंट को एंजॉय कीजिए, और जितनी हेल्प हो सकती है अगर आप किसी की कर सकते हैं तो वो हेल्प कीजिए। That's all we can do. So stay positive, keep rocking, take care, bye bye.